इस वीडियो में हम सीखने वाले हैं कि कोटक मोबाइल बैंकिंग ऐप का यूज करके अपने खाते का कैसे transaction history देखते हैं। जैसे कि कई बार क्या होता है कि हम अपने अकाउंट में जो ट्रांजैक्शन होता है वो हम पेटीएम के थ्रू करते हैं, गूगल पे के थ्रू करते हैं या फ़ोन पे के थ्रू करते हैं। तो आप किसी भी एप्लीकेशन के थ्रू करेंगे ना कोई भी ट्रांजैक्शन, तो वो सब आपको इस एप्लीकेशन में दिखाई देगा। तो कैसे देखते हैं transaction history को, कंप्लीट डिटेल्स में बताने वाला हूं। तो इसको क्या करना है, आपको ओपन करना है। ओपन करते ही सबसे पहले यहाँ पर आपसे जो है आपका एम पिन पूछा जाएगा खोलने के लिए, तो आपको अपना एम पिन डाल देना है। डालते ही ये लॉगिन हो जाएगा। एम पिन डालते ही ये एप्लीकेशन यहाँ पर देख सकते हैं लॉगिन हो चुका है। और यहाँ पर जो है पहला ही ऑप्शन है बैंक में अकाउंट ओवरव्यू, इस पर आपको क्लिक करना है अकाउंट ओवरव्यू पे। इस पर क्लिक करते ही यहाँ पर आपका जो है अकाउंट डिटेल्स शो होगा, जैसे कि आपका अकाउंट सेविंग अकाउंट है या करेंट अकाउंट है, अकाउंट नंबर, कितना बैलेंस अवेलेबल है और एक्टिव है कि नहीं, आपका नाम, नॉमिनी नेम, आईएफएससी कोड, आपके बैंक अकाउंट का डिटेल्स यानी शो करेगा। यहाँ से आप अपने बैंक अकाउंट का डिटेल्स पता कर सकते हैं कि आपका अकाउंट नंबर क्या है, किनके नाम से खाता है, आईएफएससी कोड क्या है, ठीक है ना। तो ये जानकारी यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा। उसके बाद यहाँ पे दो ऑप्शन है, व्यू ट्रांजैक्शन, ट्रांसफर मनी। तो व्यू ट्रांजैक्शन पे आपको क्लिक करना है। व्यू ट्रांजैक्शन पे क्लिक करते हैं यहाँ पर जो है आपका बैलेंस शो करेगा और नीचे जो है जो भी आपने ट्रांजैक्शन किया था यहाँ पे स्क्रॉल करके आप देख सकते हैं जितना भी आपने ट्रांजैक्शन किया है, जो पैसा यहाँ पे गया होगा वो माइनस में इस तरीके से रेड में शो करेगा और जो पैसा आया होगा इस तरीके से ब्लू कलर में शो करेगा। तो ये समझ में आया होगा आपको कि यहाँ पे अगर पैसा आपके खाते से कटा है तो माइनस में शो करेगा और रेड कलर में शो करेगा। देखिए ये पैसा कटा है और जो पैसा आया है वो किस तरीके से ब्लू कलर में शो करेगा। ये समझ में आ गया। यहाँ पे 10 ट्रांजैक्शन है ना, यहाँ पे क्लिक करेंगे और यहाँ लास्ट वीक सेलेक्ट कर लेंगे ना, तो आपका जो भी लास्ट वीक में ट्रांजैक्शन होगा वो दिखाएगा। और यहीं पे क्लिक करके और यहाँ पे क्लिक करके आप लास्ट मंथ का भी देख सकते हैं। कस्टम डेट करके आप जो है डेट यहाँ सेलेक्ट कर सकते हैं कहाँ से कहाँ तक, और सबमिट करेंगे तो वो यहाँ पे ट्रांजैक्शन शो करेगा। तो ये समझ में आ गया होगा कि अपने अकाउंट का कैसे ट्रांजैक्शन देखते हैं। तो उम्मीद करता हूँ फ्रेंड्स आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो लाइक जरूर कीजिए, अपने फ्रेंड्स के पास भी शेयर कीजिए, और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।